भारत न्यूजिलेंट के बीच कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में जारी तीसरे वंडे मैच में सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा और कप्तान विराट कोहली के शांदार शतक के दमपर टीम इंडी या में न्यूजिलेंट के खिलाफ पचास ओवर खेलने के बाद 6 विकेट के नुकसान पर 337 रनों का विशाल्स को खड़ा किया है इस क्रम में रोहित शर्मा ने 138 गेंद का सामना करते हुए 18 चोकों और दो छिकों की मदद से 147 रन बनाय और अपना 15 वा शतक लगाया इस शतक के साथ ही रोहित वंडे में भारत के लिए सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले संयुक्त रूप से चोथे बल्लेबाज बन गए तो वही कप्तान कोहली ने इस मेच में अपना 32 शतक लगाया कोहली ने 106 गेंद का सामना करने के बाद 9 चेके और एक छक्के की मदद से 113 रन बनाए इसके अलावा होडिक पंडिया ने 6 गेंद में 8 रन, धूनी ने 17 गेंद में 25 रन, केदार जाधव ने 10 गेंद में 18 रन और दिनेश कार्तिक ने 3 गेंद में रन बनाए इस रिपोर्ट में दो तस्वीरे दी गई है, जिसके माध्यम से आप विराट कोहली और रोहित शर्मा के टेस्ट, वंडे के साथ साथ टी बीस मैच में अप्तर के सभी रिकॉर्ड को समझ सके